अगर आप एक teacher हैं तो आपके लिए ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा important है क्योंकि इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ एक ऐसे application के बारे में जिस application को use करके आप easily and fast assessment create कर सकते हैं तो उस application का नाम क्या है और आप उस application को कैसे use कर सकते हैं करने के लिए आज के इस वीडियो को इन तक देखिएगा वीडियो अच्छा लगए तो वीडियो को लाइक शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिजएगा और नोटिफिकेशन बेल को अल पे क्लिक कर लिजएगा ताकि मेरा वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सके तो चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो मल्टिफल एसेस्मेंट से क्रेट करने में बहुत ज्यादा टाइम लग जाता है एक सब्ता दो सब्ता या फिर महीना तक भी लग जाता है अलग प्रसनाइज कोस्चन रिदी करना पॉसिबल नहीं है को आपको टाइप करवाने में प्रिंटिंग करवाने में आपको बहुत जादा पैसा भी लग जाता है मनी वी इन्वेस्ट हो जाता है आपके इन सभी प्रब्लम्ज को सॉल्व करता है जैकेट एप्लिकेशन एप स्टोर एंप लेवल यह वैसे मैंने इसका लिंक नीचे अ देदिया आप वहां से भी जाकर के डाउनलोट कर सकते हैं आप इस application के AI technology से दस ज्यादा तेजी से एसेस्मेंट कर सकते हैं आप इस application पे इंग्लिस हिंदी गुजराथी तमील बेंगाली एंड 20 प्लस लैंग्वेज में assessment create कर सकते हैं, आपको बता देता हूं कि आप इस application को कैसे use करके easily and fast assessment create कर सकते हैं, application download करने के बाद application को open कर लेंगे, application open होने के बाद यहां से आपको दो options करेगा, एक I am a student and एक I am a teacher, तो यहां से आप teacher पे press करके and choose पे press कर लेंगे, and choose पे press करने के बाद यहां से आपको इस application में sign in करने के लिए three options मिल जाते हैं, एक continue with email, एक continue with phone number and continue with Google, तो इसमें से आप जो भी आपके पास होगा जिसे चाहें, उससे आप इसमें sign in कर लेंगे and sign in करने के बाद यहां से आपको name add करने के लिए आ जाएगा, तो आपके पास coaching institute या फिर school है, तो आप अपने coaching institute या इसकूल का name add कर लेंगे, या फिर आप अपने user name को add कर लेंगे, and name add करने के बाद यहां से आपको option मिल जाते हैं, assessment create करने के लिए, तो यहां से आपको दो options मिल जाते हैं, एक use my own questions and use our library, तो यहां से आप use my own questions पे press करते हैं, तो यहां से आप अपने assessment के name को add कर लेंगे, and next पे press कर लेंगे, and then यहां से आपको option मिल जाते हैं, कि आपके कितने number के questions है, and कितने questions है, and next पे press कर लेंगे, and next पे press करने के बाद यहां से आपको दो option मिल जाते हैं, यहां से आपको एक option मिल जाता है, create question का, and use a library questions का, तो यहां से आपको create प्रेश कर लेना है यहां प्रेश करने के बाद आपको आपके question type को select करने का option मिल जाता है कि आपका question किस-किस type का है multiple choice multiple select long answer and short answer तो आपका यहां से जिस type का question होगा आप उसको select कर लेंगे और select करने के बाद आपको यहां से option मिल जाता है एक take a picture का एक album का एक type का तो take a picture जो है इस application का main feature है इससे आप अपने handwritten question के photo को click करके उसको digital में convert कर सकते हैं तो यहां से आपको take a picture पे press कर लेना है and take a picture पे press करते ही यहां से आपके phone का camera open हो जाएगा तो आप अपने handwritten question के photo को click कर लेंगे and then ok पे press कर लेंगे ok पे press करते ही यहां से आपको three type के crop करने का option मिल जागा एक smart crop as crop to text and crop to image का तो अगर आपका photo picture quality best है देन आप smart crop कर लेंगे and अगर आपका normal अच्छा quality उतना नहीं है photo का तो आप crop to text पे press करके crop कर सकते है and यहां से आपका option है कि crop to image का तो अगर आपके question में कोई diagram या फिर photo है तो आप crop to image से कर सकते है तो मैं smart crop कर लेता हूँ and यहां से export पे press कर लेंगे and export करते ही यहां से जो है आपका hand written question वो digitize हो जाएगा digital text में convert हो जाएगा तो उसके बाद आपको आपका जो भी answer होगा उसको select कर लेना है and यहां से done पे press कर लेना है and done पे press करते ही यहां से subject class, chapter, curriculum, topic, difficulty जैसे options आजाएंगे इन सभी को आपको add करना होगा, तो आप इन सभी को add कर लेंगे and सभी levels को add करने के बाद यहां से create question का option आ जागा तो आपको इस पे press कर लेना है and इस पे press करते ही आपका question है वो create हो जाएगा तो यहां से आपको right, side, top में mark का option मिल जाता है तो आप इस पर प्रेस कर लेंगे यहां से आपका question कितने marks का है कितने number का है वो आप यहां से add कर लेंगे and done पर प्रेस कर लेंगे यहां से done पर प्रेस कर देंगे देन आपका quiz create हो जाएगा इसी तरह से आप direct अपने handwritten question paper के photo को click करके question को digitize कर सकते हैं आप quiz create कर सकते हैं and next option मिल जाता है album का तो album से आप आपके phone में अगर आपके handwritten question क्या photo होगा तो आप उसको भी digitize कर सकते हैं digital में convert कर सकते हैं तो उसके लिए आप album पर प्रेस कर लेंगे and album पर प्रेस करने के बाद यहां से right side down में plus का icon मिल जाता है तो इस पर आपको प्रेस कर लेना है और यहां प्रेस करते ही आपके phone का gallery open हो जाएगा दिन आप उस photo पर प्रेस कर लेंगे तो यहां से आपका media files में वो photo add हो जाएगा तो अब add होते ही आपको उस पर प्रेस कर लेना है और यहां प्रेस करने के बाद अगेन आपका smart crop crop to text and crop to image आजाएगा तो जैसा कि मैंने पहले बता है सेम उसी तरह से आप आपका जैसा होगा question उस type से आप crop कर लेंगे and crop करने के बाद यहां से right side top में export पर प्रेस कर लेंगे and export पर प्रेस करते ही यहां से आपका hand written question वो digitize हो जाएगा digital में convert हो जाएगा तो सेम उसी तरह से आप अपने answer को select करके done पर प्रेस कर देंगे दिन आपका question create हो जाएगा and save मुझी तरह से यहां से आपका type का option मिल जाता है तो type पर प्रेस करके आप यहां से अपने अनुसार उस question को type कर सकते हैं and यहां से एंसर पर प्रेस करके आप अपने answer को भी type कर सकते हैं यहां से आपका बहुत सरे symbols, diagram और यहां से photo भी आप एड कर सकते हैं जो भी आपका answer होगा वह आप यहां से type करके and save पर प्रेस कर लेंगे दिन आपका question create हो जाएगा यहां से आपको मिल जाता है use our library का option तो इसमें जैसा कि मैंने पहले आपको बताया है कि इस पर 1,000,000 प्लस question bank available है तो आपको यहां से use our library पर प्रेस कर लेना है यहां प्रेस करने के बाद यहां से आप अपने assessment का name add कर लेंगे and next पर प्रेस कर लेंगे यहां से अगेन आप आपका जितना question होगा जितने number का होगा जितने marks का होगा वह आप यहां से आइड कर लेंगे और नेक्स पर प्रेंगे सेम आप जàyताया वूप्त करएं तो इस पर प्रेंगे स्वेह एसनमे का कोशिन होगा आप इसको सिलेक्ट करके एंद पर प्रेंगे यहां से लेक्स करलेंगे इंद सेम यहां से आप अपने chapter को select कर लेंगे इंद इतना करते ही यहां से आपके questions से select कर यहां से आपके जितने questions और एबलेबल है इस application में वो यहां से show कर देंगे तो 13 questions और टो जैसा कि मैंने यहां से number of questions to select किया तो मेरे two questions automatic आ जाएंगे, generate हो जाएंगे, तो मेरे questions generate हो चुके हैं, यहां से right side top में mark का option मिल जाता है, तो इस पर प्रेस करके, यहां से आपके question का, जितने भी marks के question है, वो आप यहां से add कर लेंगे, and done पर प्रेस कर लेंगे, and again आप यहां से इस question में भी आप अपने mark को add कर कर लेंगे, and done पर प्रेस कर लेंगे, and then इतना करने के बाद आप done पर प्रेस कर लेंगे, done पर पर प्रेस करते ही, यहां से आपका option आजाएगा quiz availability का, तो यहां से आप अपने quiz का अवलिलिटी को add कर सकते हैं, कि आपका kब start होगा, and आपका कब ind होगा, आपका quiz, आप जब quiz को create करते हैं तो उस देट का आप यहां से सिलेक्ट कर लेंगे और टाइम आपका जो भी सिलेक्ट करना होगा वह आप टाइम सिलेक्ट कर लेंगे यहां से इन देट है तो आप जिस दिन क्रिेक्ट करेंगे उसके नेक्श्ट दे को आप यहां से प्रेस कर लेंगे यहां से आपका जो हम सकत нап हो चाहते हैं दो कर लेता हूं और से का सब्सक्राइब कर देते हैं तो आपके जितने उन्हें च्क भी खालगे यह कोशन फिर संफ्ट तो इसी तरह से जितने भी आपके students होंगे तो उन सभी में अलग-अलग numbering पे अलग-अलग questions सोग करेंगे यहां से आपका option मिल जाता है allow students to see the result after attempting the quiz तो इस पे आप अगर check कर देते हैं तो आपके students जब answer करेंगे तो उनका जो भी result होगा वो यहां से देख सकते हैं यहां से आपका option मिल जाता है water text का तो अगर कोई coaching institute या फिर school है तो आपने water mark को यहां से add कर सकते हैं या फिर अगर आपका कोई brand लोगो है आपके coaching institute या फिर school का तो आप यहां से upload भी कर सकते हैं यहां से आपका एक option मिल जाता है ठीव एज student यस पर प्रेस करते हैं तो आपके student में किस तरह से आपका quiz शो करेगा वह भी आप देख सकते हैं इतना करने के बाद यहां से आपका publish पे प्रेस कर लेना है और publish पे प्रेस करते ही आपका जो quiz है वो create हो जाएगा यहां से आपका option मिल याता है share to whatsapp का and share via other apps का तो आप अपने student के साथ whatsapp से share कर सकते हैं या फिर अपने link को किसी another application पे share कर सकते हैं या फिर copy link भी कर सकते हैं या फिर QR code भी download करके आप अपने student को भेज देंगे देने वो scan करके आपके quiz portal पे आ जाएंगे तो quiz के link को share करने के बाद आप application open करते हैं तो यहां से आप देख सकते हैं कि आपने जो quiz के link को student के साथ share किया है तो उसमें से कितने student ने उसे quiz को submit किया है and इस पर प्रेस करते हैं and इसको open करने के बाद यहां से overview का option मिल जाता है तो यहां से आप देख सकते है कि आपके कितने student ने quiz को submit किया है and यहां से आपका so कर देगा कि आपके ज़्यादा तर student ने कितने time में आपका जो है इसे quiz का answer किया है, submit किया है यहां से नीचे में आपको मिल याता है average marks का option यहां से आप average mark देख सकते हैं यहां से आपको टॉप नंबर देख सकते हैं यहां से आपको नीचे में लीदर बोट का ऑप्शन मिल जाता है तो यहां से आपके ट्री रेंग्ट को यहां से सो करेगा तो फर्स रेंग सकेंद रेंग एंद थर्द रेंग नीचे में देखेंगे तो यहां से आपका कोश्चन प्रशन का उप्शन मिल जाता है तो यहां से आप अपने कोस्षन के एकुरेश्ची को देख सकते हैं कि कौन सा कोस्षन परसेंट करेक्ट मार्क किया गया है तो यहां से आपके इस्टुऍधंट के लिस्त से तो कर देंगे कि आपके कौन-कौन से student ने आपके quiz को submit किया है यहां से student का score, mark and rank भी show कर देगा तो इसी तरह से आप अपने quiz के data को analyze कर सकते हैं इस application में आपको मिल जाता है left side top में notification का option तो यहां press करते हैं तो आप इस application के notification को देख सकते हैं and right side top में यहां से आपका मिल जाता है एक help center का option तो यहां से अगर आपको इस application से related कोई भी problem होगा, कोई भी issue होगा तो आप इस start chat पे press करके आप इस application के official whatsapp number से contact करके अपने जो भी problem है उसको solve कर सकते हैं यहां से आपका option मिल जाता है profile का तो इस पे आप press करते हैं तो यहां से आप अपने account के information को देख सकते हैं password and security and the watermark setting को देख सकते हैं यहां से आप log out भी कर सकते हैं तो इसी तरह से आप इस jacket application को use करके easily and fast assessment कर सकते हैं तो आई होप कि आपको यह video काफी पसंद आई